अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और सबकी परेशानियों को दूर फरमाए। ये तकरीबन साढ़े पाँच का टाइम था, राबेल को उठाने आई थी क्योंकि फिर नमाज़ पढ़ते तैयार होते तो काफ़ी टाइम हो जाता है। बस राबेल को मैंने उठाया तो उसने नमाज़ वगैरह पढ़ी, रेडी हो गई थी और मैं किचन में चली गई थी नाश्ता बनाने के लिए।
राबेल उठो मेरे बच्चा, उठो स्कूल जाना है, लेट हो जाओगी।
सोचा कि आज आपसे अपनी morning Routine शेयर करते हैं क्योंकि रमज़ान के बाद, ईद के बाद वापस अपनी रूटीन में आ गए हैं।
उठो मेरे बच्चा उठो।
मैं बना रही हूँ नाश्ता। राबेल ने स्कूल जाना था तो उसको मैंने उठा दिया था, तैयार हो रही थी और मैं सबके लिए नाश्ता बना रही थी। हस्बैंड भी आने वाले थे, राबेल को छोड़ने आते हैं तो वो साथ ही नाश्ता कर लेते हैं। तो और ज़ोहैब भी उठ गया था। ज़ोहैब के लिए मैंने फ्रोज़न पराठा बनाया और साथ ये आमलेट बना के तो मायोनीज़ वगैरह लगा के तो इसको पराठा रोल बना के देती हूँ। इसको नाश्ते में यही अच्छा लगता है। तो फिर जो बच्चे इजी खा लें, बस कोशिश होती है कि इंसान वही बना दे। मायोनीज़ लगा लिया, इसमें अंडा डाला है और साथ ही चिप्स फ्राई करके डाले हैं थोड़े से और काली मिर्च डाली है और ये यमी सा पराठा बन पराठा रोल बन गया। अगर बड़ों के लिए बनाएं तो आप इसमें टमाटर और प्याज डालें, इसमें प्याज का टेस्ट बहुत मज़े का आता है। लेकिन बच्चे हैं ना तो बच्चे नहीं पसंद करते, तो फिर इसलिए मैंने सिर्फ चिप्स और अंडा डाला है और इसको रोल बना के दे दिया। लेकिन इसमें प्याज का और टमाटर का टेस्ट बहुत मज़े का आता है, आप ज़रूर ट्राई करें। मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो मिट्ठू बहुत तंग कर रहा है, बिल्कुल भी नहीं करने दे रहा, चिल्ला रहा है बहुत, उसकी आवाज़ें आ रही हैं ना बीच में। हस्बैंड के लिए सादा रोटी बनाई है और साथ में बनाया है हाफ फ्राई एग, क्योंकि गले सबके ख़राब हुए हैं, मेरी आवाज़ से भी आपको लग रहा होगा। तो हस्बैंड बोल रहे थे पराठा नहीं बनाना, सादा रोटी बनाना, तो बस रोटी बनाई है उनके लिए और साथ ही मैंने चाय भी रख दी थी। बच्चे तो चाय नहीं पीते हैं, बस हम दोनों ही पीते हैं, तो दो कप की चाय बनाई थी मैंने, साथ ही रोटी बना ली और साथ ही चाय रखी हुई थी। मैं गुड़ वाली चाय बनाती हूँ आजकल, तो उसमें मैंने पत्ती वगैरह डाली है पानी में, पानी जैसे गर्म हो गया, पानी को अच्छे से गर्म होने दिया और साथ ही पत्ती और गुड़ डाला है। और इसमें मैं डालूँगी अदरक का तकरीबन छोटा सा पीस था मेरे पास, वो डाला है और साथ में दूध डाला है और साथ दो तीन घूंट रेनबो जो दूध होता है ना वो डाला है। तो बस यहाँ पे चाय रेडी हो रही थी और साथ ही मैंने एग बनाया हस्बैंड के लिए। हाफ फ्राई एग बनाना तो एक दो ड्रॉप बस ऑयल के डालो और बिल्कुल इसको ना हल्की आंच पे छोड़ दो तो फ़ौरन मज़े का बन जाता है, साथ चिपकता बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पे राबेल के लिए मैं बना रही थी स्कूल के लिए लंच, तो फ्रायर ऑन कर दिया था मैंने, तो इसमें सॉसेज का और दो मिनट भी नहीं लगे हैं और ये रेडी हो गए हैं। बस इनको निकाला और इस पर चाट मसाला भी डालूँगी और साथ में इसको फोक दे दूँगी और इसका लंच रेडी हो गया।
साथ ही नाश्ता बना रही थी, साथ ही इसके लिए लंच बनाया है। तो बस अभी हम करेंगे नाश्ता। मैंने एग बॉयल किए थे, इनको छील लूँगी और फिर नाश्ता लगा दूँगी बच्चों के रूम में ही, ताकि वहीं पे बैठ के तो कर लेंगे सब। लीजिए, हमारा नाश्ता रेडी हो चुका है और लग चुका है टेबल पे। तो हस्बैंड को दिया मैंने उनकी रोटी, अंडा और चाय। और सुहेब तो नाश्ता कर चुका था, अभी हम तीनों रह गए थे। राबेल ने बस बॉयल एग लिया और एक कप दूध। तो अयाल आई थी ये सीरियल तो खा तो बिल्कुल नहीं रही थी, तो मैंने सोचा चलो मैं ही थोड़ा बहुत खा के इसको ख़त्म करूँ, ऐसे ज़ाया जाएगा। जब मैंने ट्राई किया तो मुझे फीका फीका लगा, तो ज़ोहेब को बोला कि मुझे हनी दे दो एक चम्मच। फिर मैंने इसमें हनी डाला, उससे इसका टेस्ट बहुत मज़े का हो गया था। हम नाश्ता कर रहे थे कि ज़ोहेब बोलता है कि मैंने कॉफ़ी बनानी है, तो बस ये दूध उठा के ले आया था, खोल रहा था, और फिर इसने अपने लिए दूध बॉयल किया है और कॉफ़ी का कप अपने लिए बनाया है। मेरे बच्चों को कॉफ़ी बहुत पसंद है, चाय ये लोग नहीं पीते हैं दोनों, लेकिन कॉफ़ी का कभी कभी दौरा पड़ता है तो फिर कॉफ़ी बनाते हैं ख़ुद ही और ख़ुद ही पीते हैं। तो मैं इनके लिए कॉफ़ी रेडी करके रख देती हूँ। तो बस दूध बॉयल करते हैं और उसमें अपने हिसाब से जिसको जितनी चाहिए होती है कॉफ़ी मिक्स करते हैं और बस कॉफ़ी इनकी तैयार हो जाती है। तो यहाँ से कॉफ़ी तैयार कर रहा था और हम भी नाश्ता कर रहे थे, साथ गपशप लगा रहे थे। बस कंप्लीट होने ही वाला था हमारा नाश्ता। जैसे हस्बैंड नाश्ते के लिए बैठते हैं तो मिट्ठू चलाना शुरू कर देता है, तो अपने नाश्ते से पहले फिर उसको रोटी डालते हैं तोड़ के। वैसे हम उन्हें बीज वगैरह डालते हैं, वो सनफ्लावर बीज खाते हैं और साथ में एप्पल, तो वो हम उठते ही उनको पहले दे देते हैं एप्पल वगैरह और बीज वगैरह। लेकिन फिर भी जैसे हस्बैंड खाना खाने लगते हैं तो मिट्ठू चलाने लग जाता है, चाहे दिन को खाएं, शाम को या सुबह, जब भी, तो फिर उसको वो लाजमी रोटी डालते हैं। पहले पहला नवाला तोड़ते हैं और मिट्ठू को देते हैं और फिर ख़ुद खाते हैं। तो यहाँ पे हमारा नाश्ता हो चुका था और बस राबेल स्कूल के लिए रेडी हो गई थी और इसने अपना आईडी कार्ड पहन रही थी स्कूल का जो है, और हस्बैंड जा रहे थे उसको छोड़ने के लिए। और मैं हमेशा हस्बैंड या बच्चे बाहर जाएं तो उनको लाजमी आती हूँ दरवाज़े तक छोड़ने के लिए, और मेरी ये शुरू से तकरीबन आदत है। ख़ुद को भी इंसान को बहुत अच्छा लगता है और हस्बैंड और बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है कि आप स्पेशल उन्हें दरवाज़े तक छोड़ने आओ। ये बस छोटी छोटी बातों से प्यार का इजहार फ़ील होता है। हमें अपने रिश्तों को हमेशा प्यार का एहसास दिलाते रहना चाहिए।
बस मैं उन्हें छोड़ के आ गई थी और फिर वापस आके मैंने बर्तन धोने स्टार्ट कर दिए। सोचा कि जो बर्तन वगैरह थोड़े बहुत हैं धो लूँ। और मैं हमेशा पहले गिलास धोती होती हूँ और बाद में फिर चाय के बर्तन और जो ऑयल वगैरह, सालन वगैरह बर्तन होते हैं वो एंड पे धोती हूँ। और राबेल को मैं हमेशा यही बोलती हूँ कि बेटा ऐसे ही बर्तन धोया करो, सारे मिक्स अप नहीं कर दिया करो, क्योंकि ऐसे सालन या अंडा जो होता है उसकी गिलास में या किसी चीज़ में स्मेल आ जाती है तो बिल्कुल फिर पानी पीने का दिल नहीं करता है। मैंने बर्तन वगैरह धो के तो किचन साफ़ कर लिया था और फिर आ गई थी हया को उठाने के लिए। हया मैडम सो रही थी। देखें क्या मज़े का बचपन होता है ना, किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं होती। मैंने इसको उठा लिया था और इसको वज़ू करवाया है और वज़ू करवा के तो इसको पहले सपारा मैं हमेशा पढ़ाती हूँ और सपारा पढ़ लेती है तो फिर मैं इसको नाश्ता करवाती हूँ। बस अभी ये नाश्ता कर रही थी, नाश्ता कर लेगी तो फिर मैं इसको ड्रेस वगैरह चेंज करवा दूँगी। और हया में बहुत अच्छी आदत है कि इंसान को बहुत अप्रिशिएट करती है। जैसे नाश्ते का उसने निवाला लिया और गुड मुझे बोल रही है, आपने नोट किया होगा। कुछ भी चीज़ खाती है तो फ़ौरन बोलती है मामा यमी, मामा गुड। सोचा थोड़ा उड़ लें, मस्तियाँ वगैरह कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मिट्ठू वगैरह को खोल दिया था, सोचा कि थोड़ा उड़ लें, मस्तियाँ वगैरह करें। मिट्ठू को तो अक्सर खोल देते हैं, लेकिन ये छोटों को भी खोल दिया था कि चलो मौज मस्तियाँ कर लें। और ये थी हमारी Subha ki routine. I hope कि आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच किया करें। इसी के साथ मुझे दें इजाज़त, मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें, मुझे और मेरी फैमिली को दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।